नमस्कार दोस्तों, आप लोगों को पता है कि आजकल डेंगू बुखार बहुत ज़्यादा चल रहा है। मेरे एक सब्सक्राइबर ने बोला कि सर डेंगू बुखार के ऊपर कंप्लीट वीडियो बनाइए, कंप्लीट इसका ट्रीटमेंट बताइए। तो आज के इस वीडियो में डेंगू बुखार के बारे में आपको बताने वाले हैं। डेंगू बुखार आखिरकार होता क्या है, इसके लक्षण क्या-क्या दिखाई देते हैं, इसको पहचानेंगे कैसे आप, साथ ही भाई इसका इलाज क्या है, एलोपैथिक इलाज भी बताने वाले हैं, साथ ही साथ घरेलू नुस्खों के बारे में भी बात करेंगे कि भाई घर पे रह के वो कौन सी चीज़ें हैं जो आप कर सकते हैं ताकि dengue fever जो है आपका जल्दी से जल्दी सही हो। तो चलिए दोस्तों, मेरा नाम है धर्मेंद्र, मैं एक रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट हूं और इस चैनल पे आपको दवाइयों से जुड़ी जानकारी और हेल्थ से जुड़ी जानकारी देता रहता हूं। तो अगर आप चैनल पे पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। सबसे पहले दोस्तों आपको बताएंगे कि भाई ये डेंगू बुखार आखिरकार है क्या। तो दोस्तों जैसा कि आप लोग सभी जानते हैं कि जो ये डेंगू है ये मच्छर के काटने से फैलता है। ये जो dengue fever है ये किसी पर्सन से किसी पर्सन में नहीं फैलता है। कहने का मतलब है जैसे किसी दूसरे के ये डेंगू बुखार है तो ये उसके थ्रू आपके नहीं हो सकता। जब आपके मच्छर काटेगा, जिसको मादा एडीज जो है बोलते हैं, तो उस कंडीशन में आपके ये डेंगू बुखार हो जाता है। दोस्तों अब बात कर लेते हैं कि मान लीजिए कि किसी के dengue fever हो जाता है, डेंगू बुखार हो जाता है, मच्छर काट लेता है, तो उस कंडीशन में भाई इसके लक्षण क्या-क्या जो है दिखाई देते हैं, इसको आप कैसे पहचानेंगे। तो दोस्तों बेसिकली जब आपके जो है मच्छर काटता है तो उसके जो है कुछ दिन बाद, चार से छह दिनों के बाद जो है इसके लक्षण नजर आते हैं। लक्षणों में सबसे पहले क्या होगा कि आपके अचानक से high fever आ जाएगा। साथ ही साथ दोस्तों आपके सर में जो है बहुत ज़्यादा दर्द हो, होगा। इसी के साथ दोस्तों आपके आंखों के पीछे ऐसा लगेगा कि भाई मेरे आंखों के पीछे जो है दर्द हो रहा है। जोड़ों में आपके जो है ज्वाइंट में बहुत ज़्यादा सीवियर दर्द रहेगा, मसल्स में आपके जो है बहुत ज़्यादा दर्द रहेगा, थकान जो है बहुत ज़्यादा रहेगी, Nausea Vomiting यानी कि मतली और उल्टी जो है इसमें बहुत ज़्यादा लगेगी। इसी के साथ दोस्तों कुछ दिनों के बाद आपको आपकी स्किन पे रैश भी दिखाई देंगे। ये जो रैश हैं दोस्तों ये आपको जो है डेंगू होने के दो से पांच दिनों के जो है बाद दिखाई दे सकते हैं। साथ ही दोस्तों dengue fever में माइल्ड ब्लीडिंग भी हो सकती है। वो ब्लीडिंग आपकी नोज जो है नोज ब्लीड हो सकती है। साथ ही साथ दोस्तों आपके गम्स जो हैं मुंह के, मुंह से जो है ब्लीडिंग हो सकती है। तो अगर मान लीजिए कि आप आसानी से ब्रश करते हैं, मंजन करते हैं, तो तब भी जो है ये ब्लीडिंग आसानी से होने लगेगी। तो दोस्तों ये हैं डेंगू बुखार के लक्षण जो कि आपने समझा।
अब दोस्तों हम बात करते हैं कि डेंगू फीवर में एक जो है आम इसका लक्षण है कि इसमें जो है प्लेटलेट्स का कम हो जाना, प्लेटलेट्स इसमें बहुत जल्दी जो है कम हो जाती हैं। बात करें कि इसमें कौन सी जांच करानी रहती है, कैसे जो है पता लगाया जाता है, तो दोस्तों सबसे पहले तो जब भी आप जाते हैं तो डॉक्टर जो होते हैं वो जो है ब्लड टेस्ट कराने की सलाह देते हैं। ब्लड टेस्ट में प्लेटलेट्स का पता चलता है, क्योंकि दोस्तों डेंगू फीवर में प्लेटलेट्स बहुत ज़्यादा मात्रा में कम हो जाती हैं, तो उससे जो है कुछ चीज़ें डॉक्टर फाइंड आउट कर लेते हैं। उसके बाद में दोस्तों अगर मान लीजिए कि उससे भी क्लियर नहीं होता है तो फर्दर टेस्ट होते हैं इसके, जो कि डॉक्टर करा सकते हैं। अब दोस्तों आपको बताते हैं कि भाई अगर आपके डेंगू फीवर हो गया है तो इसका इलाज आप घर पे रह के कैसे करेंगे। तो दोस्तों इसके इलाज में एक बात आप याद रखें कि इसकी कोई स्पेसिफिक मेडिसिन नहीं है डेंगू बुखार की। साथ ही साथ दोस्तों बचाव ही मात्र एक इसका उपाय है, यानी कि भाई जब भी जो है आप सोएं तो अपने जो है कपड़ों को, अपने जो है हाथ पैरों को अच्छे से ढक लें, साथ ही मच्छरदानी वगैरह का उपयोग कर सकते हैं। अब ये तो हो गया इसका बचने का उपाय कि भाई इससे बचा कैसे जा सकता है, तो मच्छर जहाँ भी हैं अलाउट वगैरह लगा सकते हैं आप, तो उस कंडीशन में जो है मच्छर ना काटें, ऐसा आप कर सकते हैं कुछ उपाय जिससे आपके मच्छर ना काटें। मच्छर नहीं काटेंगे तो डेंगू फीवर होने के चांसेस बिल्कुल भी नहीं होंगे। अब दोस्तों आपको बताते हैं कि भाई एलोपैथिक में वो कौन सी दवाइयां हैं जो डेंगू बुखार को ठीक करने के लिए डॉक्टर देते हैं। सबसे पहली जो मेडिसिन है वो है paracetamol. paracetamol आपके सर दर्द को, आपके बॉडी पेन को, साथ ही साथ दोस्तों फीवर को रिड्यूस करने का काम करती है। तो डेंगू बुखार में paracetamol जो है टैबलेट डॉक्टर देते हैं। साथ ही दोस्तों आपको याद रखना है कुछ अन्य जो मेडिसिन्स हैं जो कि N S A I D class की दवाइयां हैं, जैसे कि एस्प्रिन वगैरह हो गई, ये दवाइयां बिल्कुल भी उपयोग यहाँ पे नहीं होंगी, कंट्राइंडिकेटेड है। क्योंकि दोस्तों ये जो एस्प्रिन वगैरह मेडिसिन है ये क्या करती हैं दोस्तों कि आपके ब्लीडिंग होने के चांसेस को बढ़ा देती हैं, तो जो है आपकी ब्लीडिंग बढ़ सकती है, तो उस केस में एस्प्रिन वगैरह इसमें कंट्राइंडिकेटेड है, बिल्कुल भी उपयोग नहीं होगी, सिंपली paracetamol tablet का उपयोग किया जाता है। अब दोस्तों बात करते हैं घरेलू उपाय की। घरेलू उपाय में सबसे पहले तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा लिक्विड डाइट का सेवन करना है। लिक्विड डाइट भाई जैसे कि आप जूस पी सकते हैं, पानी का सेवन बहुत ज़्यादा मात्रा में आपको करना है, यानी कि पूरी तरीके से हाइड्रेटेड रहना है, ठीक है। तो पानी की कमी आपके शरीर में नहीं होनी चाहिए। दूसरी चीज कुछ जड़ी बूटियां हैं, जैसे कि दोस्तों Giloy juice. जो ये Giloy juice है इसका उपयोग आप कर सकते हैं। Giloy juice के कई सारे फायदे हैं दोस्तों। ये क्या करेगा, आपके मेटाबॉलिज्म को इम्प्रूव करेगा, साथ ही साथ दोस्तों आपकी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करने का काम करेगा, जिससे जो आपका बॉडी है वो dengue fever से लड़ने में सक्षम हो पाएगा। साथ ही साथ दोस्तों गिलोय आपकी जो प्लेटलेट्स हैं उनको बढ़ाने का भी काम करती है। तो dengue fever में प्लेटलेट्स बहुत ज़्यादा कम हो जाती हैं तो वो भी इंक्रीज करेगी जो ये Giloy juice है। अगला दोस्तों जो घरेलू उपाय है वो है पपीते की आपने पत्तियां देखी होंगी, फ्रेश जो है पपीते की पत्तियां लाना है, पपीते की पत्तियां का जूस निकालना है आपको, और वो जूस जो है बहुत ज़्यादा कड़वा होता है दोस्तों, इसलिए उसको पीने में थोड़ा तकलीफ होती है। लेकिन ये जो जूस है ये जो है रामबाण औषधि है डेंगू के बुखार में। ये क्या करता है दोस्तों, ये प्लेटलेट्स को बढ़ाता है आपके शरीर में, जो प्लेटलेट्स कम हो जाती हैं उनको बढ़ाने का काम करता है। साथ ही साथ दोस्तों जो ये पपीते की पत्ती का जूस है ये आपकी इम्यूनिटी को भी बूस्ट करता है, जिससे dengue fever से आपका शरीर लड़ पाता है। अगला जो उपाय है दोस्तों वो है फ्रेश अमरूद का जूस। अमरूद का जूस आप निकाल के पी सकते हैं, इसमें कई सारे जो है न्यूट्रिएंट्स होते हैं। ये क्या करेंगे कि इसमें दोस्तों बेसिकली विटामिन सी पाया जा, पाया जाता है। विटामिन सी क्या करेगा, आपकी इम्यूनिटी को बढ़ाने का काम करेगा, जिससे जो है आपका शरीर dengue fever से लड़ पाएगा। तो दोस्तों यही था आज का वीडियो डेंगू बुखार के ऊपर। वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर बताएं। आशा करते हैं वीडियो आपको अच्छा ही लगा होगा। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, टेक केयर।